ओम सिरी गनी साइनमा दोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 जून सनिवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मेस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों परिवार से आज अच्छे संबंद होने की संभावना बन रही है घरियो अच्छेत्रों में आज आपको विकास देखने को मिल सकता है तता घर-परिवार में सब के साथ आपसी समंजस बहतर होने की संभावना बन रही है आपके द्वारा किये गए कारों से आज आपको अच्छी सफलता तता परिवार में आपका सम्मान प्राप्त हो सकता है आज आप सब के प्रती आस्था रखने के साथ साथ सब का सयोग करने की कोशिस करें दोस्तों साति साथ आज आप बहार की गति विदियों पर अपना ध्यान अधिक केंद रित करें तथा आयोजनाबद तरीके से अपने कार्यों को संपन करें आपको अपने प्रेतनों में सफलता अच्छी प्राप्त होगी तथा आये के साधन भी आपके लिए काफी मजबूत होंगे प्रॉपर्टी संबंदित किसी प्रिकार का कार्य करने के लिए आज का दिन उत्तम है घर के रख रखाव संबंदित आज सौपिंग भी हो सकती है आज कल आप अपनी दिन चरिया में जो परिवर्टन ला रहे हैं उससे आपके स्वास्त तथा पर्सनल्टी में बहुत अच्छा सुधार आएगा घर के नवीनी करण या सुधार जैसी योजनाएं आज बनेंगी आज किसी वास्तु विद के साथ अवस्य विचार विमर्स करें साथी प्रते कार्य को करने से पहले बजट बनाना आपके लिए अतियावशक है आज दूसरों के काम में अधिक ध्यान देने के अपेक्छा अपने व्यक्तिकत कारों पर अधिक ध्यान केंदरित करें बच्चों की तरफ से चली आ रही समस्या का आज हल मिलने से राहत भरी इस्तिती रहेगी धर्म कर्म तथा समाज से भी संस्थाओं में आज आपकी विसेश रूची रहेगी इसकी वज़े से आप सम्मानित भी होंगे विध्यारतियों को भी पिछले कुछ समय से चली आरे परिसानियों से राहत मिलेगी बुजरुगों का सम्मान वे आदर आप अवश्य बना कर रख जिससे घर में शकारतमक उर्जा का वास होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज जादा से जादा विवादों से दूर रहने का आप प्रियतन करें सावधानी रखते हुए किसी भी कार्र को करें अपने आप पर भरोसा कर करते हुए आर्थिक लेंदेन में सावधानी रखें कभी कभी आपकी लापरभाई की वज़े से कुछ उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं जिसकी वज़े से सुभाब में भी एकरण ही गुस्सा वे चिर्चना पन रह सकता है अपना आत्मविश्वास उर्जा बनाकर र पुरानी नकार अत्मक बात दोबारा उठने से नजदी की रिस्तिदारों के साथ संबंद खराब होने की आशंका भी आज लग रही है दोस्तों अपने संबान की देखवाल आप श्वेम करें चोरी होने अत्वा खोने की संभवना आज लग रही है प्रॉपर्टी के चक्क तुरंती ही उस कारे को करें जादा सोच विचार करने से समय हाथ से निकल सकता है साथ ही किसी अंजान व्यक्ति की बातों में आकर आज आप अपना नुकसान कर सकते हैं थोड़ा सावध्यान रहें दोस्तों ध्यान रहें कि आज घर्चों की भी अधिकता रहेगी साथी भाब में धहरें वे नर्मी बनाकर आप रखें जल्दबाजी आपके और आपके परिवार के लिए नुकसान दायक साबित हो सकती हैं जिससे घर का माहूल भी नकारात्मक हो सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाल आपके लिए लाबदायक रहेगा तथा आपके संबंदों में मधूरता रहेगी घर का वातावरन संतुलित बनाए रखने के लिए आपको अपने वेवार में संतुलन बनाकर रखना अतियावशक हैं दोस्तो वेवायत जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों को मर बमोद प्रमोद में व्यतित करें इससे सबी को प्रसंद ता मिलेगी दोस्तो बात करेंगे आज़ towards केयरे केसा रहने वाला हैं दोस्तो कारेश छित्र में आज आपको सफल ता मिलेगी और कारोबार विस्तार की आज आप नई योजनाय बनाएंगे प्रॉपर्टी में भी अधिक विश्वास ना करके सभी निर्णे आप स्वैम ही लें क्योंकि किसी अन्य की सला आपके लिए नुकसान का कारण बन सकती है ववशाइक छेत्र में सभी काम आज सुचारों रूप से चलते रहेंगे जिसकी वज़े से आप अपने लिए कुछ समय भी निकाल पाएंगे साथ साथ नोकरी पेसा वाले व्यक्तियों का भी आज कोई टारगेट हांसिल हो सकता है जिसकी वज़े से आपका बौस या उच्छ अधिकारी आपके लिए कुछ उपलब्दियां प्रदान कर सकते हैं जिसकी वज़े से आपका मन बहुती प्रसन रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छ रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज स्वास्थ को लेकर आपके लिए इस्तितियां काफी सामान ने रहने वाली हैं आज किसी तरह की कोई स्वास्थ सम्मंदित समस्या उत्पन होने की कोई संभावना नहीं है आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उर्जावान महसूस करेंगे दोस्तो साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद काले गोडे की नाल या नाव की कील से अंगूठी बनवा कर भगवान शनीदेव का इस्वनान करते हुए अपनी माद्यमा उंगली में धारन करें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनीदेव के आशिरवास से आपको जल्द ही शुब फलोक की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार रहें वहुत या सनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विसेश लाब प्राप्तो गा दोस्तो भगवान शनीदेव का सिरवात आपको प्राप्तो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैस शनीदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यमात